Bigg Boss 14 के घर में kavita kaushik की री एंट्री पर Aly Goni ने की टिप्पणी तो भड़की काम्या पंजाबी कही ये बात। क्या है पूरी अपडेट, क्या है पूरा मामला, सारी बातें बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। हमारे सोशल मीडिया पेजेस को भी फॉलो करें जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। जिस तरीके से kavita kaushik ने एजाज पर टिप्पणी की थी उसके बाद फैंस बहुत ज़्यादा भड़क गए थे और उनको एलिमिनेट कर दिया घर से, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा कम वोट मिले थे। अब बिग बॉस वाले ने एक और खेल दिमाग में सोचा और इनकी री एंट्री करवाई है। ऐसे में चार पैनलिस्ट को वो लेकर आए, वो एक एक करके सवाल पूछ रहे थे। उसमें से एक काम्या पंजाबी भी थी, वो भी सवाल पूछ रही थी कि आप बाहर गलत दिखी तो आप किस तरीके से अपने आप को इस बार जाकर साबित करेंगी। तो इस तरीके से जो है पूरा माहौल था बिग बॉस के घर में और अब kavita kaushik की री एंट्री हो गई है। इसी सबको लेकर तो Aly Goni देख कर आए थे, ये सारा पूरा माहौल जो था वो देख कर आए थे। उसके बाद उनकी जाकर वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई। तो इस पर Aly Goni टिप्पणी करते हैं कि इसने अपनी लेकिन इज्जत जो बनाई थी इतने सालों में वो खो दी। इसी सबको लेकर अब भड़क गई है काम्या पंजाबी Aly Goni पर और Aly Goni को कही है ये बात। क्या कुछ लिखती है वो अपने ट्वीट में? काम्या लिखती है Aly Goni को टैग करते हुए, इज्जत है कोई आइसक्रीम नहीं जो ख़त्म हो जाएगी, हैशटैग Aly Goni, कमाई हुई इज्जत आज भी बरकरार है इसीलिए तो लौट कर आई है, hashtag Kavita Kaushik let the game begin. Hash और उन्होंने ऐसा मसल्स वाला जो है सिंबल डाला है, हैशटैग कविता इज़ बैक उन्होंने आ, ये हैशटैग दिया है। तो कविता के सपोर्ट में आई है काम्या पंजाबी। तो अगर वो पहले दिन से ही सपोर्ट कर रही थी कविता को और उनमें कोई गलत बात लग ही नहीं रही थी उन्होंने उनको, अगर जिस तरीके से you know लगातार वो ट्वीट कर रही थी, तो बिग बॉस ने पैनलिस्ट में इनको क्यों बुलाया? और अगर बुलाया भी तो ये फिर वहाँ पर जाकर दूसरा सवाल क्यों पूछ रही है, है कि आप गलत दिख गई ये वो। तो कहीं ना कहीं कभी कहीं ना कहीं अगर काम्या की बात करें तो इसने ये अपने वर्ड्स पे ही स्टेबल नहीं है, जो मुझे जितना लग रहा है। वेल, आप क्या सोचते हैं इसको लेकर, कविता की एंट्री को कितना ज़्यादा सही मानते हैं आप, और क्या आप Aly Goni के इस बात से सहमत हैं कि उन्होंने अपनी इज्जत खो दी है? ज़रूर बताइए नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में, और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर।